हाय बच्चा लोगों, कैसे हैं आप? और मैं विनय गुप्ता स्वागत करता हूं आपका अपना favourite channel Kjb science easy learning। और बच्चा लोगों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं कार्बन कंपाउंड का बहुत अच्छा topic, that is allotropy. Okay, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है बच्चा लोगों, और पक्का इसमें से कोई टॉपिक या क्वेश्चंस पेपर में आता है। होता क्या है एलोट्रॉपी? <clears throat> एलोट्रॉपी बच्चा बच्चे लोगों याद रखिए, सबसे पहले एक एलिमेंट शो करता है, तो याद रखिए पेपर में क्वेश्चन आ सकता है कि एलोट्रॉपी एलिमेंट शो करता है या कंपाउंड शो करता है या मिक्सचर शो करते हैं, तो याद रखिए एलिमेंट होता क्या है। तो the phenomena in which an element exist in different forms, वो फिनोमिना जिसमें एक एलिमेंट एक से ज़्यादा फॉर्म्स में एग्जिस्ट करता है, ओके, जिनकी बच्चा लोगों सिमिलर केमिकल प्रॉपर्टीज हों बट डिफरेंट फिजिकल प्रॉपर्टीज, क्या कहलाएगा? एलोट्रॉपी। तो एक साथ डेफिनेशन क्या होगी? The phenomena in which an element exist in different forms having similar chemical properties but different physical properties. Clear? और जो डिफरेंट फॉर्म्स होती हैं बच्चा लोगों एक एलिमेंट्स की, उन डिफरेंट फॉर्म्स को हम क्या कहते हैं? एलोट्रॉप्स कहते हैं। क्या कहते हैं? एलोट्रॉप्स। क्लियर? पक्का? ओके बच्चा लोगों, तो चलिए, क्योंकि हम चैप्टर है कार्बन कंपाउंड, तो हम पढ़ रहे हैं एलोट्रॉप्स ऑफ कार्बन। तो बहुत अच्छी तरह से देखेंगे एलोट्रॉप्स ऑफ कार्बन। तो आप सभी को पता होगा there are three allotropes of carbon. Okay, first diamond, second graphite, third Buckminster fullerene. Clear? Diamond और ग्रेफाइट बच्चा लोगों कॉमन एलोट्रॉप है, और बकमिस्टर फुलरीन रिसेंटली डिस्कवर्ड हुआ है, इसलिए इसके बारे में कोई ज़्यादा इंफॉर्मेशन नहीं है और ना ज़्यादा हमारे सिलेबस में है। क्लियर? तो चलिए बच्चा लोगों, पहला हम टॉपिक पढ़ते हैं डायमंड। और डायमंड सबको पता है बेस्ट फ्रेंड होता है किनका? गर्ल्स का। क्यों होता है बेस्ट फ्रेंड सबको पता होगा, क्योंकि ये ज्वेलरी बनाने के काम आता है। ओके, चलिए, तो diamond is made up of large number of carbon atom. पहला पॉइंट है कि डायमंड है बहुत सारे कार्बन एटम से बना होता है। याद रखिए डायमंड का सिंबल भी कार्बन ही होगा, क्योंकि कार्बन का ही फॉर्म है, तो सी से ही लिखेंगे। क्लियर? पक्का? बोलो बच्चा लोगों, पक्का आ रहा है ना सबको? चलिए, the diamond in diamond each carbon atom is connected to four other carbon atom. Very important डाल देंगे, पक्का पेपर में पूछेगा।
तो बच्चा लोगों <coughs> डायमंड है ना, उसमें हर carbon atom four other carbon atom से कनेक्ट होता है बाय स्ट्रॉन्ग कोवलेंट बॉन्ड। आप सभी को पता है कार्बन की वैलेंसी कितनी होती है, चार, पक्का। तो यहाँ पे कार्बन के चारों वैलेंसी बिजी होती हैं और कैसी स्ट्रक्चर बनाती हैं, वेरी इंपॉर्टेंट, एक नंबर का क्वेश्चन पूछ सकता है, टेट्राहेड्रल। कैसी स्ट्रक्चर बनाती है, टेट्राहेड्रल। तो ये आपको एक कार्बन है और इस कार्बन से आपको एक दो तीन चार, चार इस तरह से कार्बन लगे हुए हैं। एक्चुअल में स्ट्रक्चर कैसी होती है मैं आपको दिखा रहा हूँ, ढंग से देखेंगे इधर बहुत अच्छे काम की। तो ये स्ट्रक्चर आपको देख रही है, डायमंड की स्ट्रक्चर है बच्चा लोगों। डायमंड में कार्बन किस तरह से अरेंज है तो आपको दिख रहा होगा, एक कार्बन है और एक कार्बन एक इससे जुड़ा हुआ है, इधर एक इधर और एक ऊपर और एक इधर। टोटल कितने कार्बन से जुड़ा हुआ है, चार। इसी तरह आप हर कार्बन को देखिए वो चार अदर कार्बन से जुड़ा होगा। सबको देख रहा है नहीं देख रहा है, पक्का, ओके। तो इसीलिए बच्चा लोगों कार्बन की चारों वैलेंसी डायमंड में क्या होती है, बिजी होती है। ओके, समझ में आ रहा है सबको, आ रहा है कि नहीं आ रहा है, बोलो आ रहा है। तो चलिए इसका हम आगे देखते हैं और आगे क्या कह रहा है, diamond is poor conductor of electricity. Diamond है बच्चा लोगों, वो पुअर कंडक्टर होगा इलेक्ट्रिसिटी का। वेरी इंपॉर्टेंट डाल दीजिए, क्यों पुअर कंडक्टर होगा, क्योंकि इसमें कोई भी फ्री इलेक्ट्रॉन्स नहीं होते हैं। एक नंबर का बहुत अच्छा क्वेश्चन आप पेपर में ले लीजिए, पक्का पेपर में आएगा। ओके, क्यों होते हैं poor conductor, due to absence of free electrons. Diamond is very hard and have rigid structure. Diamond जो होता है बच्चा लोगों हार्ड होता है और उसकी स्ट्रक्चर कैसी होती है, रिजिड। ओके, क्यों? क्योंकि carbon atom, because carbon atoms are connected by strong covalent bond. Carbon है वो स्ट्रॉन्ग कोवलेंट बॉन्ड से कनेक्ट रहता है। सबको समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, बताइए बच्चा लोग, पक्का आ रहा है ना? ओके, चलिए नेक्स्ट आगे की ओर बढ़ते हैं बच्चा लोगों। Diamond is use for making jewellery. एक अभी मैंने बताया था कि डायमंड को हम बेस्ट फ्रेंड ऑफ गर्ल्स या लेडीज बोल सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये ज्वेलरी बनाने के काम आता है। अब ज्वेलरी बनाने के काम क्यों आता है विनय सर, इसका रीजन है। तो पहला रीजन है कि इसमें बेटा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ब्रिलियंस होती है, बहुत एक अलग सी चमक होती है जो डायमंड में, इसलिए वो ज्वेलरी बनाने के काम आता है। ओके, क्लियर। और बच्चा लोगों इसमें जो एक्स्ट्रा ब्रिलियंस है वो क्यों है, वो क्यों चमक है इसमें, एक्स्ट्रा चमक क्यों है, क्यों ज्वेलरी बनाने के काम आ रहा है? तो पहला रीजन है Its great ability to reflect and refract light rays. सबसे बड़ी बात है कि लाइट रेज को रिफ्लेक्ट भी करता है और रिफ्रैक्ट भी करता है। इसमें रिफ्लेक्शन भी होता है और रिफ्रैक्शन भी होता है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन भी होता है। इससे बहुत ज़्यादा साइन करता है, एक्स्ट्राऑर्डिनरी ब्रिलियंस होती है, इसलिए किस काम आता है, ज्वेलरी बनाने के काम आता है। दूसरा पॉइंट है बच्चा लोगों, क्योंकि इसकी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बहुत ज़्यादा होती है और जब हमने लाइट में पढ़ा था रिफ्रैक्शन वाले में, इसकी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितनी होती है, 2.42। क्लियर? तो लाइट को बहुत ज़्यादा बेंड करता है, बेंड ज़्यादा करता है, इसलिए इसमें रिफ्रैक्शन ज़्यादा होता है। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट डाल दीजिए, पॉइंट पक्का आप पेपर में ले लीजिए कि why diamond is use for making jewellery. तो रीजन है क्योंकि इसमें एक्स्ट्राऑर्डिनरी ब्रिलियंस होती है। एक्स्ट्राऑर्डिनरी ब्रिलियंस क्यों होती है? क्योंकि लाइट को रिफ्लेक्ट और रिफ्रैक्ट भी करता है और इसकी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बहुत ज़्यादा होती है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। Diamond is used in cutting instruments. आपने देखे होंगे बहुत सारे जो बड़े-बड़े ड्रिल मशीन्स होते हैं, ओके, उनका जो कटिंग करने के काम आते हैं, ग्लास को काटने के काम आते हैं, उनका जो टॉप पॉइंट होता है वो डायमंड का बना होता है। और क्यों बना होता है डायमंड, क्यों कटिंग इंस्ट्रूमेंट्स में काम आता है? Because it is hard and rigid structure, क्योंकि इसकी हार्ड और रिजिड स्ट्रक्चर होती है। सबको आ रहा है? जो जो मैं अंडरलाइन कर रहा हूँ आप भी वही अंडरलाइन करिए, पक्का एक एक नंबर के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। नेक्स्ट है diamond is used by eye surgeon. Eye surgeon के द्वारा काम में आता है diamond to remove cataract. Cataract को रिमूव करने के लिए काम में आता है डायमंड। तो बच्चा लोग ये डायमंड पढ़ा, आसान टॉपिक है, समझ में आ गया होगा। एक दो क्वेश्चंस बनते हैं, आपको आने चाहिए, पक्का आ गया होगा। नेक्स्ट टॉपिक पे पहुंच रहे हैं बच्चा लोग हम ग्रेफाइट, और दूसरा एलोट्रॉप है किसका, कार्बन का, ग्रेफाइट। जिस तरह डायमंड बहुत सारी लेयर्स का बना होता है ना बच्चे लोग, उसी तरह ग्रेफाइट भी बहुत सारी लेयर्स का बना होता है, बहुत सारी लेयर्स का। ओके, तो graphite is made up of many layers of carbon atom in which each carbon atom is connected to three other carbon atom. क्या अंतर आ गया डायमंड और ग्रेफाइट में, पूछ सकता है। वहां पे एक कार्बन फोर अदर कार्बन से कनेक्टेड था, यहाँ पे हर कार्बन बच्चा लोगों तीन अदर कार्बन से कनेक्टेड है बाय कोवलेंट बॉन्ड। ओके, वहां पे कैसी शक्ल बनती थी, टेट्राहेड्रल, और यहाँ पे बनती है बच्चा लोगों hexagonal sheet like structure, hexagonal sheet like structure बनती है। ओके, अब अंतर क्या है, पहला डिफरेंस वहां पे one carbon is attach to other four carbon, second tetrahedral structure थी। यहाँ पे बच्चा लोगों क्या है, one carbon attach to three other carbon and to form hexagonal sheet like structure. मैं आपको इसकी फिगर बताता हूँ, आता नहीं है बनाने को, बट आपको डायग्राम भी इस क्वेश्चन पूछ सकता है वो, तो आपको आना चाहिए। डायग्राम बहुत काम का है। इधर देखते हैं सारे बच्चे।
तो बच्चा लोगों, ये है डायमंड की स्ट्रक्चर और इसमें आप देख रहे होंगे हेक्सागोनल सीट लाइक स्ट्रक्चर बन रही है इस तरह से, जिस तरह से आपने इसी चैप्टर में पढ़ा था, बेंजीन जैसी स्ट्रक्चर, साइक्लोहेक्सेन जैसी स्ट्रक्चर। क्लियर? पक्का? तो this is hexagonal sheet like structure. यहाँ पे एक कार्बन तीन कार्बन से कनेक्ट रहता है। ओके, पक्का? तो इसीलिए क्योंकि यहाँ पे एक कार्बन बच्चा लोगों थ्री कार्बन से अटैच रहता है। ओके, तो सुनिए क्या क्या इससे इफेक्ट पड़ेंगे। तो graphite is soft and slippery. अंतर देखिए एक और, ये डिफरेंस भी पूछ सकता है, वो हार्ड और रिजिड था और ये सॉफ्ट एंड स्लिपरी है। ओके, क्यों? क्योंकि इसमें वीक फोर्सेस होते हैं। इन फोर्सेस का नाम पूछ लेता है, इसलिए मैंने लिखा हुआ है van der Waals forces. Weak van der Waals forces होते हैं। Okay, between different between between different layers and also due to its sheet like structure. तो एक नंबर का क्वेश्चन आता है, why graphite is soft and slippery. तो graphite is soft and slippery due to weak van der Waals forces between different layers and due to its sheet like structure. और इसको आप डाल देंगे इंपॉर्टेंट, एक नंबर का क्वेश्चन काफी बार आया है। नेक्स्ट क्वेश्चन सबको पता है, name one non metal which is good conductor electricity. कौन कौन बताएगा जल्दी से? सबको पता है graphite is good conductor of electricity. Graphite एक अकेला नॉन मेटल है, कार्बन का एलोट्रोप ग्रेफाइट जो गुड कंडक्टर होता है। क्यों? क्योंकि इसमें क्या था, तीन, एक कार्बन तीन से ही तो अटैच था, जबकि कार्बन की वैलेंसी कितनी होती है, चार, तो एक वैलेंसी फ्री रह जाती है जिससे कि उसमें फ्री इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट रहते हैं। So it is use for making electrode. एक नंबर का क्वेश्चन यहाँ पे पूछ लेगा, वेरी इंपॉर्टेंट डाल दिया मैंने कि why graphite is use for making electrodes. Graphite क्यों इलेक्ट्रोड बनाने के काम आते हैं? क्योंकि graphite is a good conductor electricity. Clear? अच्छा क्वेश्चन डाल देना अगेन एक और इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चा लोगों, आपका नेक्स्ट पॉइंट है graphite is use for making pencil lead. आपने जो पेंसिल देखी होंगी, ओके, वो पेंसिल की जो लीड होती है ना, वो किसकी बनी होती है? ग्रेफाइट की। आपको रीजन नहीं पता होगा ग्रेफाइट की क्यों बनी होती, वो मैं बता रहा हूँ। क्योंकि ग्रेफाइट है वो ब्लैक कलर का होता है पहली बात, और दूसरा ये पेपर पे जब हम इसे चलाते हैं तो ये मार्क छोड़ता जाता है, इसलिए पेंसिल बनाने के काम आता है, लीड बनाने के काम आता है। और इसको हम डाल देंगे अगेन इंपॉर्टेंट पॉइंट। ये सारे पॉइंट इंपॉर्टेंट है बच्चों लोग, एक एक नंबर के रीजन पूछ सकता है। नेक्स्ट है powdered graphite is used as lubricants. Powdered graphite है वो लुब्रिकेंट्स के काम आता है मशीन्स में। What is lubricant? जैसे मोबिल ऑयल नाम सुना होगा, जिससे मशीन्स के पार्ट आसानी से मूव करते रहते हैं, that is lubricants. क्यों? Because it is soft, Spongy and non volatile. Non volatile, non volatile सब जानते होंगे, हीट होने पर उड़ नहीं जाता। क्लियर? जिससे कि मशीन के पार्ट्स को आसानी से ग्रीसी फील देता रहता है, लुब्रिकेंट्स प्रोवाइड करता रहता है, वो आसानी से मूव करते रहते हैं। जैसे आप साइकिल की चेन में डालते हैं ना ग्रीस वगैरह, जिससे वो आसानी से चलता रहे। क्लियर? तो ये था आपका ग्रेफाइट और ये थी आपकी ग्रेफाइट की स्ट्रक्चर। सबको समझ में आया स्ट्रक्चर? ये ग्रेफाइट की और डायमंड की हमने ऊपर बताई। अब जो आता है आपका बकमिस्टर फुलरीन। ओके, तो बच्चा लोगों Buckminster fullerene that is C sixty, Buckminster fullerene C sixty, C sixty. Okay clear? पक्का? चलिए, it is a football like structure. Football देखी होगी आप सबने, कौन कौन फुटबॉल खेलता है जल्दी हाथ उठाइए। किस किस को अच्छा लगता है क्रिकेट से ज़्यादा फुटबॉल, वो हाथ उठाएगा। ओके, और फुटबॉल का आपका जो फेवरेट प्लेयर है ना, आपको जो लगता है वर्ल्ड में कौन है, जल्दी से नाम लिखिए फटाफट से। तो it is football like structure. अभी बता रहा हूँ मैं कैसी स्ट्रक्चर होती है। In which carbon atoms are arrange in hexagonal rings और पेंटागोनल रिंग। आपने फुटबॉल देखी हो, उसमें हेक्सागोनल रिंग भी होती है और पेंटागोनल रिंग भी होती है। पूछ सकता है कितनी हेक्सागोनल रिंग होती है इसमें ट्वेंटी, और कितनी पेंटागोनल रिंग होती है ट्वेल्व, और टोटल कार्बन एटम कितने होते हैं सिक्सटी। ओके, कितने होते हैं सिक्सटी। क्लियर? आइए चलो इसकी मैं आपको शक्ल दिखाता हूँ, ज़्यादा कुछ इसके बारे में हमारे सिलेबस में नहीं है। देखिए तो ये देख रही है आपको बच्चा लोगों बकमिस्टर फुलरीन की स्ट्रक्चर, बिल्कुल एक फुटबॉल जैसी स्ट्रक्चर दिख रही है। अब आप मैं ये बताया था सिक्सटी कार्बन की आ, फुटबॉल होती है और इसमें कुछ हेक्सागोनल रिंग होती हैं और कुछ पेंटागोनल। अब देखिए हेक्सागोनल कौन सी है, ये वाली हेक्सागोनल रिंग है और ये वाली आपको कौन सी दिख रही है, पेंटागोनल। क्लियर? पांच कॉर्नर और सिक्स कॉर्नर। याद रखिए हेक्सागोनल रिंग पूछे कितनी होती है ट्वेंटी और पेंटागोनल रिंग कितनी होती है ट्वेल्व। क्लियर? चलिए बच्चा लोगों, तो ये थे आपके तीन एलोट्रॉप्स। और बच्चा लोगों <clears throat> अब हम इन तीनों एलोट्रॉप्स के बारे में सुने तो क्या बात पता चलती है कि diamond, graphite and Buckminster fullerene are pure form of carbon. याद रखिए प्योर फॉर्म होती है कार्बन की, because on burning it produces only C O two. अगर हम इन्हें जलाएं तो केवल क्या पैदा होती है, सी ओ टू पैदा होती है। क्या पैदा होती है, सी ओ टू। तो C plus O two give C O two. और किसी चीज़ को आप जला रहे हैं केवल सी ओ टू पैदा हो, इसका मतलब वो केवल प्योर कार्बन की बनी हुई है। सबको समझ में आया कि नहीं आया बताइए। तो हमने तीन एलोट्रॉप्स पढ़े कार्बन के, तीनों इंपॉर्टेंट थे, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे डायमंड और ग्रेफाइट। इनके क्वेश्चंस आते हैं पेपर में, तो किस तरह के क्वेश्चंस पूछता है कार्बन कंपाउंड में से, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। और करीब टेन मार्क्स के क्वेश्चंस पेपर में मिलेंगे आपको इस चैप्टर में से, पक्का। तो करते हैं, देखते हैं कैसे आएंगे ये क्वेश्चंस, बहुत काम के क्वेश्चंस हैं। ओके बच्चा लोगों, पक्का।
क्लियर? तो चलिए करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो चलिए बच्चा लोगों, कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस मैं आपके सामने सॉल्व कर रहा हूं। अगर आपको मुझसे पहले आते तो करिए, नहीं तो आप बहुत अच्छी तरह से इन क्वेश्चंस को देखिए। बहुत अच्छे क्वेश्चंस है। सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने है बच्चा लोगों, draw the structure of simplest aldehyde. Simplest aldehyde बताना है आपको, सिंपलेस्ट एल्डिहाइड। क्लियर? तो एल्डिहाइड का अब ऐसे कैसे करेंगे सर? तो आपको एल्डिहाइड का जनरल फॉर्मूला आना चाहिए। एल्डिहाइड का जनरल फॉर्मूला सबको पता है क्या होता है, C N H two N plus one C H O. Clear? आपको अगर याद हो, अगर आपने ढंग से चैप्टर पढ़ा है तो एल्डिहाइड का फर्स्ट मेंबर, सिंपलेस्ट मतलब सबसे पहला फर्स्ट मेंबर के लिए हम एन इक्वल्स टू क्या रखते हैं, जीरो। अब ये एन इक्वल्स टू जीरो आप अपने समझने के लिए रखें, एग्जाम में मत दिखाएं उसे, क्योंकि मैंने ट्रिक बताई आपको। एन इक्वल्स टू जीरो रखेंगे तो आपका क्या आ जाएगा, सी जीरो, एन की जगह जीरो रखा, एच टू जीरो, टू का जीरो से मल्टीप्लाई जीरो और प्लस वन तो एच वन और सी एच ओ। तो जीरो तो कुछ होता नहीं, तो फॉर्मूला क्या आ गया, एस सी एच ओ। अब this is S C H O आ गया। हमें बनानी इसकी स्ट्रक्चर। चलो इसका नाम बता दूं, अगर आपको नाम याद हो तो नाम क्या होता है, मीथेनल। <clears throat> क्या नाम होता है, मीथेनल। क्लियर? <clears throat> बोलो बच्चों, मीथेनल नाम है, एक कार्बन है। फंडा क्या होता है आईयूपीएसी, किसी को याद हो तो एल के नल। ओके, और एक कार्बन है तो फंडा नाम क्या हो गया, मीथेन। अब इसकी स्ट्रक्चर बनानी, मैंने आपको इसका भी कंसेप्ट बताया था। केवल केवल सी एच ओ की बना के याद रखो आप, सी ओ एच। क्लियर? और बस एक एच बचा है, एस सी एच ओ। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, डॉट स्ट्रक्चर भी आती होगी, मैंने बनाना सिखाया हुआ है। तो बहुत अच्छा क्वेश्चन था फर्स्ट, बहुत अच्छी तरह कर लेंगे कॉपी में जल्दी से फटाफट से। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत काम का है, ढंग से सीखेंगे, ढंग से पढ़ेंगे। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चा लोगों क्या कह रहा है, name the organic compound which can be produced by fermentation of sugar and is constituent of beer. ढंग से सीखना, बहुत अच्छी तरह। सबको पता है बियर में कौन सा ऑर्गेनिक कंपाउंड होता है, सबको पता है इथेनॉल, not methanol. Methanol को पिएंगे तो मर जाएंगे, जहर होता है।
इथेनॉल का फॉर्मूला अगर पूछे तो क्या होता है? C two H five O H. अब इसको बनाते कैसे हैं वो मैं आपको यहाँ पे सिखा रहा हूँ, ढंग से सीखना कैसे। इसकी प्रिपरेशन वैसे हमारे सिलेबस में नहीं है, बट फिर भी मैं आपको बता दे रहा हूँ जिससे आप बहुत अच्छे पेपर भी कर पाएँ। फर्मेंटेशन ऑफ शुगर की स्टेप फर्स्ट होती है। स्टेप फर्स्ट में क्या होता है बच्चा लोगों, जो सुक्रोज या शुगर, शुगर का फॉर्मूला सब जानते हैं C twelve H twenty two O eleven, और इसमें डाला हमने वाटर, ओके। और ईस्ट तो जानते होंगे आप, रिप्रोडक्शन में पढ़ा है ईस्ट, ओके। ईस्ट में से निकलता है इन्वर्टेज एंजाइम। कौन सा एंजाइम? इन्वर्टेज। इन्वर्टेज एंजाइम जो निकलता है, ये एंजाइम क्या होते हैं, इन्वर्टेज क्या होता है, कुछ भी हमारे सिलेबस में नहीं है, बट आप इस रिएक्शन को लिख लेना क्योंकि पूछ लेता है कभी-कभी। और this is sugar, तो शुगर को जब वाटर में डाला तो आपका क्या बन जाता है, ग्लूकोज और फ्रक्टोज का mixture, C six H twelve O six, glucose और फ्रक्टोज का मिक्सचर बन जाता है, दोनों का फॉर्मूला सेम होता है। क्लियर? पक्का? टू। स्टेप टू में क्या होगा बच्चा लोगों, स्टेप टू में जो ग्लूकोज और फ्रक्टोज का मिक्सचर बना है that is C six H twelve O six, again बच्चा लोगों ईस्ट में से एक और एंजाइम निकलता है जाइमेज, ओके, और वो कन्वर्ट कर देता है किसमें बच्चा लोगों, C two H five O H, और कौन सी गैस निकालता है, सी ओ टू। तो आपकी जो एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन के लिए है, आप नोट डाउन कर लेंगे, काफ़ी बार पेपर में पूछा जाता है। क्लियर? तो याद रखिए फर्मेंटेशन ऑफ शुगर कहते हैं, शुगर को सड़ाते हैं ईस्ट की प्रेजेंस में। ईस्ट आप सभी को पता है चीज़ों को सड़ा देता है। जब इडली वगैरह बनती है तो मम्मी घर में ईस्ट डालती है, जिससे उसमें अच्छा सा उसका आ, जो बटर है वो अच्छा पैदा हो जाए। क्लियर? पक्का? चलिए, तो अच्छा क्वेश्चन था। तो आपसे एक नंबर में पूछ सकता है कि फर्मेंटेशन शुगर में क्या होगा, इथेनॉल, और जो बियर में भी होता है। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चा लोगों आपकी स्क्रीन पर है, write the name and formula of second member of homologous series of C N H two N minus two. ढंग से दिख नहीं रहा है बट मैंने बोल दिया है C N H two N minus two. अब ढंग से सीखना, C N H two N minus two, इसका सेकंड मेंबर पूछ रहा है। सेकंड मेंबर आप सभी को तो फर्स्ट मेंबर होता है एन इक्वल्स टू टू से, तो सेकंड मेंबर कहाँ पे आएगा, N equals to three. N equals to three पे आएगा तो N equals to three value put करेंगे इसमें, तो C three H six four C three H four. पक्का ये क्वेश्चन जरूर आते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट डाल देंगे, बहुत इंपॉर्टेंट। और इसका नाम सबको पता होगा, प्रोपाइन। क्या फॉर्मूला है, क्या नाम है, propyne. The most important question, very very important. Clear? पक्का?
चलिए एक नंबर में आएगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं बच्चा लोगों। Question number fourth, write the number of covalent bond in the molecule of butane. बच्चा लोगों बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ब्यूटेन में हमें कोवलेंट बॉन्ड निकालने हैं। ब्यूटेन का फॉर्मूला होता है C four H ten. Okay, C four H ten है तो शकल आपको बनाने आती है, एक दो तीन चार, डंडे मारो कार्बन में चार, सब में मार दिए, आपके ब्यूटेन बन गया। ओके, अब आप कोवलेंट बॉन्ड काउंट करके जल्दी से बताइए मुझे इसमें कितने कोवलेंट बॉन्ड हैं। तो one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen, answer is thirty. क्या मैंने डायरेक्ट लिखा है? नो, जब भी आए आप बना के दिखाएँगे। बहुत अच्छा क्वेश्चन, क्लियर पक्का। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्थ आप होमवर्क में करेंगे, मैंने आपको बताया हुआ है, इंपॉर्टेंट डाल देना। Why soap forms scum with hard water. Hard water के संग सोप्स क्यों स्कम बनाते हैं? क्योंकि हार्ड वाटर में होते हैं कैल्शियम और मैग्नीशियम आयंस, जिनसे आपका सोप क्या कर लेता है, रिएक्ट और इनसॉल्युबल प्रेसिपिटेट बना लेता है, जिसका नाम होता है क्या बताइए, स्कम। क्या होता है? स्कम, और जिससे सोप ढंग से प्रॉपर क्लीनिंग एक्शन शो नहीं करता। क्लियर? पक्का फिफ्थ आ गया सबको। चलिए फोर्थ हो गया, फिफ्थ हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बच्चा लोगों, बहुत अच्छा। और नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट डाल देना, बहुत बार आया है। Would you able to check if water is hard by using detergent? बच्चा लोगों डिटर्जेंट दिया हुआ है सपोज, और आपके पास दो वाटर हैं, है ना, क्लियर, दो टेस्ट ट्यूब हैं, एक में सॉफ्ट वाटर है और एक में हार्ड वाटर है। This is soft और this is hard. क्या डिटर्जेंट डाल के आप पता कर सकते हैं कौन सॉफ्ट है कौन हार्ड है? नो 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 नो, क्योंकि डिटर्जेंट तो दोनों के संग झाग देगा, दोनों के संग लेदर बनाएगा, फॉर्म बनाएगा, तो we can't use the detergent कि water, that water is hard और soft. We have to use soap, हमें सोप यूज करना पड़ेगा टेस्ट करने के लिए कौन सॉफ्ट वाटर है और कौन हार्ड वाटर है। क्लियर? क्योंकि सोप सॉफ्ट वाटर के संग लादर देता है, फोम बनाता है, जबकि हार्ड वाटर के संग फोम नहीं बनाएगा। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सबको समझ में आ गया होगा। क्लियर? पक्का बोलो बच्चा लोगों। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number seven, why covalent compounds are generally poor conductor electricity. आपको बताया हुआ है मैंने, covalent compound generally poor conductor होते हैं because they do not contain any free ions और फ्री इलेक्ट्रॉन्स, उनमें ना आयंस होते हैं ना फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। क्लियर?
अच्छा क्वेश्चन था। Question number eight very important डाल दीजिए, very important. Draw the electron dot and cross structure. Electron dot and cross, dot and cross मतलब जो हम डॉट बनाते हैं सारे वो डॉट और क्रॉस कह रहा है। Of the main covalent compound present in compressed natural gas. याद रखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है। और कंप्रेस्ड नेचुरल गैस में सबको पता है सीएनजी में कौन सी गैस होती है, जल्दी बता दीजिए फटाफट से कमेंट में कि सीएनजी में कौन सी गैस होती है, फिर मैं बताता हूँ इसकी डॉट स्ट्रक्चर। तो बच्चा लोगों सबको पता है सीएनजी में मीथेन होती है। क्या होती है? मीथेन। और मीथेन का फॉर्मूला होता है C H four. LPG में ब्यूटेन होती है और सीएनजी में मीथेन। अब इसका इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बनाना है तो सी पहले मैंने बोला है जब भी आए तो पहले आप बॉन्ड स्ट्रक्चर बनाइए। अब इसका डॉट स्ट्रक्चर देखिए, डॉट और क्रॉस का मतलब है एक डॉट एक क्रॉस। हमने बताया था एक सिंगल बॉन्ड हटा के दो डॉट लगा दो, आप चाहें तो एक डॉट और एक क्रॉस लगा सकते हैं, बात एक ही है। एक डॉट एक क्रॉस, एक डॉट एक क्रॉस, एक डॉट एक क्रॉस, हाइड्रोजन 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 और हाइड्रोजन। क्लियर? ये हाइड्रोजन के दो हो गए, ये हाइड्रोजन के दो हो गए, ये हाइड्रोजन के दो हो गए, और ये हाइड्रोजन के दो हो गए। कार्बन के कितने हो गए जल्दी बताइए? आठ। वैसे तो आप दोनों डॉट लगा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट उसने स्पेशली नाम दे दिया है डॉट और क्रॉस का, तो इसलिए आपको दोनों लगाने पड़ेंगे। सबको आ गया क्लियर? बहुत अच्छा क्वेश्चन था, very important. What type of bond is present in F two? सबको पता है एफ टू में कौन सा बॉन्ड होता है, कोवलेंट बॉन्ड और सिंगल कोवलेंट बॉन्ड होता है, सबको आता होगा, आप कर लेंगे। चलिए खुद बनाइए, करिए इसे। State the number of valence electron and valency of carbon atom. Carbon की वैलेंसी भी चार होती है और वैलेंस इलेक्ट्रॉन भी फोर होते हैं, क्योंकि इसका कॉन्फ़िगरेशन होता है two comma four. Clear? Write molecular formula of alcohol which can be derived from butane. ये क्वेश्चन अच्छा है, ब्यूटेन से कौन सा अल्कोहल पैदा होगा? तो पक्का ब्यूटेन में चार कार्बन है तो चार अल्कोहल वाला ही हमें क्या बताना, चार कार्बन वाला ही हमें अल्कोहल बताना होगा। क्लियर? चलिए करते हैं इसको। तो बच्चा लोगों चार कार्बन वाला अल्कोहल, ऐसे क्वेश्चन जब भी आए आपको जनरल फॉर्मूला जरूर आने चाहिए सबके, वो जरूर लिखा करिए। चार आपको पता है अल्कोहल का पहला मेंबर वन से शुरू होता है तो एन इक्वल्स टू फोर रखेंगे, फोर रखेंगे तो क्या फॉर्मूला आ जाएगा, C four H nine O H. Free में बनाइए इसकी शक्ल, एक दो तीन चार, यहाँ पे डंडे मारो सब में कार्बन में चार, और पहले वाले पे लगा दो ओ एच मेरे यार, और ये बन गया आपका this is इसका नाम ब्यूटेनॉल या ब्यूटेन वन ऑल। क्लियर? पक्का क्लियर सबको आया? अच्छा क्वेश्चन था इलेवन। ट्वेल्थ बहुत इंपॉर्टेंट है, पक्का आएगा बोर्ड में, इंपॉर्टेंट डाल दीजिए और हंड्रेड परसेंट बोर्ड में ले लीजिए कि structure formula of methanoic acid, structure formula of methanoic acid बताते हैं अब। मीथेनोइक एसिड, अब देखिए कार्बोक्सिलिक एसिड की बात है, सबसे पहले जनरल फॉर्मूला जरूर लिखा करो बच्चा लोगों मेरे, रटा मत करिए चीज़ों को यार, रटेंगे तो आप फट जाएंगे। Okay, C double O H, आपको पता है कार्बोक्सिलिक एसिड में ऑलरेडी एक कार्बन होता है, एक कार्बन होता है, तो पक्का मीथेन नोइक मतलब मीथेन मतलब मीथ वर्ड रूट पहला होता है और इसका पहला मेंबर जीरो से शुरू होता है, तो एन इक्वल्स टू क्या रखेंगे, zero, C zero H one C double O H. Clear? पक्का इसको ऐसे भी लिख सकते हैं S C double O H methanoic acid, या इसका कॉमन नेम सबको पता होगा फॉर्मिक एसिड, सबको पता है चींटियों में पाया जाता है। इसकी शक्ल कैसे बनाते हैं बहुत इंपॉर्टेंट है, पहले सी डबल ओ एच की बना दो आप, और यहाँ पे एक एच बचा रह गया, ये एच लगा दो, बन गई शक्ल। कितने अगर चाहते हैं डॉट स्ट्रक्चर तो डॉट स्ट्रक्चर भी बना दो, एक डंडा उठाओ दो बिंदी लगाओ, दो डंडे उठाओ चार बिंदी लगाओ, ऑक्सीजन में दो और एक्स्ट्रा लगाते हैं चार, और O this is H, O और एच के बीच में डंडा होता है सबको पता है, वो पे चार एक्स्ट्रा लगाते हैं। इस तरह गोले पूरे कर लेंगे। तो ये क्वेश्चन बहुत अच्छा था, सबको समझ में आया? तो फटाफट से ये क्वेश्चन कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थे। तो बच्चा लोगों आज का आपको पूरा ढंग से समझ में आया होगा एलोट्रॉपी, और हमने क्वेश्चंस करे, ये सबको समझ में आए होंगे, पक्का आ गए बच्चा लोगों। वेरी इंपॉर्टेंट डाल देंगे, बहुत ज़्यादा काम का है, very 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 important. Okay, बोलो बाबा अम्मा की जय। गुड नाइट बच्चा लोगों, बाय बाय।